फ्रेंड्स, सोचिए आप कोरोना के कारण एक साल के बाद थिएटर जा रहे हो और जिस स्पेशल मूवी के लिए आप थिएटर गए हो उससे आपने बहुत सारी उम्मीदें लगा के रखी हैं, लेकिन उस फिल्म के पहले सीन से ही आपकी सारी उम्मीदें टूटकर चकनाचूर हो जाएं तो आपको कैसा लगेगा? एक बिना सर पैर की कहानी जिसमें एक से बढ़कर एक वाहियात कॉमेडी सीन आपको ऐसे लगते हो जैसे कि आपके सर पर कोई सौ किलो का हथौड़ा लगातार कोई मारे जा रहा हो। और इसी बीच आपको अचंभा तब होगा जब आपके बगल से ही किसी के हंसने की और बहुत ही तेज तालियां बजाने की आवाज़ आपके कानों में जाएंगी। आप एक अजीब से फेस एक्सप्रेशन के साथ उनको देखेंगे और आपको एहसास होगा कि आपके बगल में बैठे ये दो लोग इस मूवी का बहुत ही बेहतरीन तरीके से मज़ा ले रहे हैं, इनको हर एक कॉमेडी सीन पर बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है, बहुत एंजॉय कर रहे हैं। और उस वक्त आप अपने आप से पूरा कॉन्फिडेंस खो चुके होंगे और अपने आप पर आपको शक हो जाएगा और आप ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि आखिर वो लोग बेवकूफ़ हैं कि हम बेवकूफ़ हैं। और आपको तुरंत ये रियलाइज़ हो जाएगा कि बेवकूफ़ आप खुद ही हैं, क्योंकि आप अपनी छुट्टी वाले दिन अपनी नींद ख़राब करके सुबह जल्दी उठ के रेडी होके एक साल के बाद थिएटर आए हो इस मूवी का फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखने। ये सोच के ये फिल्म 2018 में आई आइकॉनिक मूवी स्त्री जैसी ही कोई ज़बरदस्त हॉरर कॉमेडी फिल्म होगी, क्योंकि इसे स्त्री के मेकर्स ने ही बनाया है और उन्होंने ये एडवर्टाइज़ किया है कि ये मूवी भी स्त्री जैसी ही एक ब्रिलियंट हॉरर कॉमेडी फिल्म है। लेकिन तब तक आपको समझ में आ चुका है कि आप इस ट्रैप में बुरी तरह फंस गए हैं और अब आपके सवा दो घंटे एक बहुत ही खतरनाक टॉर्चर के साथ निकलने वाले हैं। जी हाँ फ्रेंड, तो अब तक आप समझ ही गए होंगे कि आज का हमारा वीडियो है फिल्मी रिव्यू ऑफ मूवी Roohi. लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए उसका नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लें। ओके फ्रेंड्स, तो आज का दिन बहुत ही बुरा रहा मेरे लिए। बहुत सारे टॉर्चर, बहुत सारी चीज़ें झेलने के बाद फाइनली मैं इस जगह पर आ गया कि आपको मैं बता सकूं कि न्यू मूवी Roohi कैसी है, आपको उसे देखने के लिए जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। शुरुआत करूंगा फिल्म की बेसिक कहानी से। हालांकि कोई बेसिक कहानी नहीं है, no story, no screen play, no dialogue, कुछ नहीं है इस फिल्म में। फिर भी आपको बता देता हूं कि ये कहानी है भागलपुर के एक छोटे से शहर की, जहां पर दो दोस्त हैं, Rajkummar Rao और वरुण शर्मा। दोनों एक प्रेस में काम करते हैं जर्नलिज्म का, लेकिन उसका असली काम रहता है लड़कियों को किडनैप करना। जी हाँ, उनकी जो कंपनी है या उनका जो बॉस है उनका यही काम है। और उनके शहर में होता यही है कि जब भी अगर किसी लड़के को शादी करनी हो तो पहले उसको लड़की चूज़ करनी पड़ेगी और उसके बाद उस लड़की को किडनैप करवाना पड़ेगा और किडनैप करवाने के बाद उस लड़की की उस लड़के से शादी होगी। जी हाँ, लड़का शादी के पूरे अरेंजमेंट कर लेगा, पंडाल वंडाल लगा लेगा, फंक्शन वंक्शन की तैयारी कर लेगा, रिश्तेदार विश्तेदार आ जाएंगे। उसके बाद लड़की किडनैप होगी, किडनैप होने के बाद लड़की आएगी और लड़के के साथ शादी होगी। इस शहर में सालों से यही हो रहा है, यही इस शहर का रीति रिवाज है।
<laughs> जी हाँ फ्रेंड्स, ये रीति रिवाज है उस शहर का। ओ my God, क्या सोच के मेकर्स ने ये लिखा हुआ है। खैर आगे बढ़ते हैं। ऐसे ही एक दिन इन दोनों को, Rajkummar Rao और वरुण शर्मा को, जाह्नवी कपूर को किडनैप करने का मौका मिलता है या फिर ऑर्डर मिलता है, और ये लोग जैसे तैसे जाह्नवी कपूर को किडनैप भी कर लेते हैं। लेकिन लास्ट टाइम पे पता चलता है कि वो शादी जिसके लिए उन्होंने इसको किडनैप किया था वो शादी कैंसिल हो जाती है और कुछ दिनों तक उनको जाह्नवी को छुपा कर रखना पड़ेगा। तो वो लोग जंगल में एक जगह पर जाते हैं जहाँ पर जाह्नवी को छुपाते हैं और यहाँ उनको पता चलता है कि जाह्नवी कपूर के ऊपर किसी चुड़ैल का साया है और वो बार बार चुड़ैल में बदल जाती है। फ्रेंड्स, यहीं से इस फिल्म का हॉरर वाला पार्ट चालू होता है, लेकिन यहीं पर वो हॉरर वाला पार्ट ख़त्म भी हो जाता है। जी हाँ फ्रेंड्स, पूरी फिल्म में हॉरर जैसा कुछ नहीं है। तो आगे बढ़ते हैं। जाह्नवी कपूर में एक चुड़ैल का साया है, तो बार बार जाह्नवी कपूर वो चुड़ैल में बदल जाती है और जो हमारे हीरो हैं Rajkummar Rao, उसको जो ओरिजिनल जाह्नवी कपूर है जिसका नाम Roohi रहता है, उससे प्यार हो जाता है और वो सोचता है कि कैसे भी उसकी ये परेशानी दूर की जाए। लेकिन यहीं पे जो वरुण शर्मा हैं उनके दोस्त, उनको पता नहीं कैसे जाह्नवी में जो चुड़ैल आ रही है जिसका नाम अफजा है, उससे प्यार हो जाता है। मतलब क्या सोच है मेकर्स की या जिसने ये स्टोरी लिखी है, क्या सोच है। मतलब वरुण को या फिर किसी भी लड़के को एक चुड़ैल से प्यार होता है। ओ my God, क्या ऐसा संभव है? मतलब एक जगह आप दिखा रहे हो कि उसके अंदर चुड़ैल आ जाती है और बहुत खतरनाक टाइप से बैकग्राउंड म्यूजिक और सीन ऐसे एकदम डराने वाला, उसी पल वरुण शर्मा उसको देखता है, चुड़ैल को देखता है और उसको उससे प्यार हो जाता है। और वो जो हॉरर सीन क्रिएट करने की जो कोशिश थी उसमें बैकग्राउंड म्यूजिक बजता है, सागर जैसी आँखों वाली, ये सॉन्ग बजता है। रियली मैं सच बता रहा हूँ, वहाँ पे वो चुड़ैल का चेहरा दिखाते हैं जाह्नवी कपूर में कंप्यूटर से एक घटिया सी एडिटिंग करके, ऐसे आइस वगैरह कुछ करके, और गाना कौन सा बजा रहे हैं, मस्त वो वरुण शर्मा को दिखा रहे हैं कि वो उसको बहुत पसंद आ रही है और सॉन्ग ये चल रहा है बैकग्राउंड में। ओ my God, कैसे ये सीन क्रिएट कर सकते हैं, मतलब सोच से परे। मतलब इतना ज़्यादा गुस्सा आता है ये देख के कि ये कैसे कैसे कोई ऐसा कर सकता है। खैर उसके बाद मूवी आगे बढ़ती है और वरुण को चुड़ैल से प्यार हो जाता है और Rajkummar Rao को Roohi से प्यार हो जाता है और कोई भी कोई भी ऐसा कोई हॉरर सीन आता नहीं है और कोई भी ऐसी बैकग्राउंड में कोई कहानी नहीं आती है जिसको ऐसा लगता है कि मे बी कोई मिस्ट्री हो, कुछ ऐसा हो, हमें पता चले, कुछ नहीं पता चला, कुछ भी फालतू में अनाप शनाप कुछ घटनाएं होती रहती हैं होती रहती हैं और फिल्म इंटरवल हो जाती है। इंटरवल के बाद फिल्म वहीं से ही शुरू होती है। कुछ पता नहीं क्या घटिया सा होता रहता है इन लोग में, किसी गांव में चले जाते हैं, फिर क्या करते हैं पता नहीं चलता। मतलब इस कदर वाहियात सीन है इस फिल्म में कि Rajkummar Rao एक सीन में एक डोगी से, मतलब एक कुतिया से, मतलब मेरे को तो बोलते हुए भी अजीब लग रहा है, लेकिन एक डोगी से शादी करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि वो कुछ ऐसा टोटका रहता है कि वो चुड़ैल वहाँ से चली जाएगी।
कुछ भी है, अनलॉजिकल है, आपको कुछ समझ में भी नहीं आएगा और समझने की इच्छा भी नहीं होगी, मतलब कुछ भी कर रहे हैं। पर ये ऐसा सीन डाल के ये लोग सोच रहे हैं कि दर्शकों को अच्छा लगेगा, एंटरटेन होंगे, हंसी आएगी। रियली आपको देख के हंसी आएगी उसमें? बिल्कुल मुझे तो नहीं आएगी और मैं सोच भी नहीं सकता कि किसी को सीन पर हंसी आ सकती है। ऐसे ही पूरे सीन भरे हुए हैं और फिल्म ऐसे ही ख़त्म हो जाती है। आपको मतलब समझ में तो आती नहीं है, कोई बिना सर पाँव, जैसे मैंने बताया, कोई लॉजिक नहीं है, कुछ नहीं है, ज़बरदस्ती के बनाया गया है फिल्म को। और फिर ऐसी जगह पे छोड़ा गया है कि पार्ट टू भी बना सकते हैं makers. Oh my god, part two beyond imagination है मेरे तो, बियॉन्ड इमेजिनेशन है। फिर फिल्म ऐसे ही ख़त्म हो जाती है और हम मुंह लटका के, बड़ा सा मुंह लटका के थिएटर से बाहर निकलते हैं, ये सोचते हुए कि एक छुट्टी, एक दिन हमने बर्बाद कर दिया। और हमने जो सोचा था कि हम थिएटर्स में वापसी करेंगे बैक विद द बैंग के साथ, कुछ अच्छा एक्साइटमेंट के साथ, वो पूरे सपने हमारे चकनाचूर हो जाते हैं इस फिल्म के साथ। और अगर मैं एक्टिंग की बात करूँ तो Janhvi Kapoor का तो रोल है ही नहीं इस मूवी में, कुछ भी नहीं है, बस वो Roohi बन जाती है और उसके अंदर वो चुड़ैल आ जाती है, बस यही चलता रहता है, ना वो कुछ बात करती हैं ना कुछ करती हैं, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। और Rajkummar Rao अच्छे दिखे हैं, काफ़ी सारा उनका रोल है, लेकिन उनको मेकर्स ने, डायरेक्टर ने, स्क्रिप्ट राइटर ने ऐसी स्क्रिप्ट दी ही नहीं है, ऐसे डायलॉग दिए ही नहीं है, ऐसा कुछ दिया ही नहीं है कि वो कुछ भी कर पाएँ। इतनी घटिया उनको स्टोरी मिली है कि उनके पास कुछ भी करने को कुछ भी नहीं था। और ऊपर से वरुण शर्मा को जो फिल्में रखे हैं, पता नहीं क्या उनके ऊपर कंधों पे बोझ था मेकर्स के ऊपर कि उनको इतना बड़ा रोल दिया है, मतलब इक्विवेलेंट टू Rajkummar Rao के रोल दिया है उन्होंने। और वरुण शर्मा ने बहुत कोशिश करी कि वो कुछ कॉमेडी वगैरह कर पाएँ, लेकिन वो अब बोरियत ही लगते हैं। हमेशा वो वैसी ही एक्टिंग करते हैं कॉमेडी में कि जैसा वो हम लोग देख चुके हैं पहले कई बार, और मुझे बिल्कुल कुछ भी न्यू नहीं लगा, लेकिन बहुत ज़्यादा उबाऊ लगा। तो मुझे वरुण शर्मा बिल्कुल भी पसंद नहीं आया इस मूवी में। और इसके अलावा फ्रेंड्स, मूवी में कैरेक्टर ही नहीं है, मतलब एक दो छोटे छोटे रोल किसी के होंगे, लेकिन उसके अलावा कोई कैरेक्टर नहीं है, इन पे ही पूरी मूवी चलती है, इसलिए इस बहुत ज़्यादा बोर लगने लग जाती है जब इन तीन कैरेक्टर में ही उलझ के रह जाती है फिल्म, बहुत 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 ज़्यादा बोर लगती है। तो फ्रेंड्स, ओवरऑल मुझे फिल्म बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी और मैं आपको भी स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा कि ये मूवी आप ना देखें, अनलेस अदरवाइज आप बहुत बड़े फ़ैन हो Janhvi Kapoor या Rajkummar Rao के, या फिर आपको खतरों के खिलाड़ी बनने का आपको शौक चढ़ा हो तो आप जा सकते हैं। ये आप पूरी तरह से आपकी इच्छा पर निर्भर है। मैं आपको ऑल द बेस्ट ही बोलूँगा अगर आप ये मूवी देखने जाने वाले हैं तो। तो फ्रेंड्स, इसके अलावा ऐसा कुछ भी नहीं है जो मैं आपको बता सकूं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर कर लें, और अगर आपके कोई फ्रेंड्स या पहचान वाले इस मूवी पर जाने का प्लान कर रहे हैं तो ये वीडियो आप उनके साथ शेयर ज़रूर कर सकते हैं। इसके अलावा कोई सजेशन या कंप्लेंट हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं, वरना बहुत जल्द मैं आपको मिलने वाला हूँ किसी नए वीडियो पर। तब तक के लिए बाय बाय।